बिहार में होने वाली BPSC के माध्यम से बिहार सिख्षक भरती जिसके पदों की संख्या 1,70,000 है उसमें अन्य राजे की अभीरति को पातर नहीं माना गया है बावजूद इसके अगर अन्य राजे की अभीरति मानने पटना हाई कोट का दर्वाजा खट खटाते हैं तो निशी तोरपन उनकी जीत होगी क्योंकि इससे सम्मंदित पहले भी मामले उतर प्रदेश में हो चुके हैं और उसका कोट ओर्डर है और उसी के बेस पर मानने पटना हाई कोट अन्य राजे की अभीरति को मौका दे सकती है इस वीडियो में मैं ये मान करके चलाओं कि अन्य राजे की अभीरति पूरी तरीके से इलिजबल हो जाएंगे अगर पटना हाई कोट में याचिका जाती है तो उसके बावजूद भी अन्य राजे के ऐसे हजारों लाखों की संक्या में अभीरति होंगे जो पातर होते हुए भी इस सिछाक भरती प्रतिया में शामिल नहीं हो सकते हैं कौन होंगे ऐसे अभियर्थी इसके बारे में डेटेल में बात करेंगे आने तक जुड़े रहेगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं केरियर बिट यूटिप चैनल और अन्रिजर्व कर्टिग्री में फाइट करने का मतलब यह हुआ कि आपको अन्रिजर्व कर्टिग्री की सारी इलिजिबिल्टी हासिल करनी होगी चुकि प्रात में किस तर की सिक्षाग बर्दी कच्छा एक से पांच के लिए आपको BTET या फिर CTET मांगा गया है जिसमें अन्रिजर्व कर्टिग्री के हिसाब से CTET का क्वालिफाइंग मांक्स एचीब करना होगा इस सिक्षाग बर्ती में शमलित होने के लिए अगर उधारण के तोर पर मान लिजे कि आप उत्तर प्रदेश से सम्मंदित हैं और आपका CTET में 85 नंबर पाकर के आप क्वालिफाइ हो चुके हैं तो आप उत्तर प्रदेश में केवल एप्लाई करने के लिए क्वालिफाइ हैं क्योंकि अन राजे में जब आप जाएंगे तो OBC आप नहीं काउंट होंगे आप अन रिजर्व काटिग्री जनरल में काउंट होंगे और जनरल का क्वालिफाइंग मार्क्स 90 अंक होता है ना आवेदर नहीं कर पाएंगे तो ऐसे जितने भी कैटिग्री से संबंदित अभ्यरती हैं जिनका नंबर 82 से ले करके 89 के बीच में हैं वो सभी इस पूरी तरीके से सिख्षक भरती से बाहर हो जाएंगे अगर मानने पटना हाई कोर्ट के द्वारा इनको मौका दिया जाता ह तब भी क्योंकि आपको जनरल में ही फाइट करना होगा और जनरल में फाइट करने के लिए आपका क्वालिफाइंग मार्क्स 90 अंग होगा ना की 82 अंग दोस्तों अगर आप अनराजय से समंदित हैं और किस प्रकार से मानने पटना हाई कोर्ट में केस के माध्यम से आपको जीत मिल सकती है या फिर क्या इसका ग्राउंड है इसके रिगाडिंग एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से मैंने डिटेल में बता रखा है जिसका